हेलो दोस्तों, मेरे चैनल में आपका बहुत बहुत स्वागत है। मैं हूँ nigam. आज मैं बनाऊंगी हेल्थ ड्रिंक। दोस्तों, अगर आप मेरे चैनल में नए हैं तो लाइक, सब्सक्राइब, शेयर ज़रूर कीजिए। चलिए शुरू करते हैं। दोस्तों, हेल्थ ड्रिंक बनाने के लिए मैंने अजवाइन लिया है, सौंफ लिया है, जीरा लिया है, तीनों चीज़ ले लिया है। सबसे पहले मैं बताती हूँ सौंफ के फ़ायदे। सौंफ सौंफ में हम बहुत सारे विटामिन और मिनरल्स होते हैं जो हमारे खाने को पचाने में मदद करती है। सौंफ शरीर में हुई अंदरूनी सूजन को कम करने में मदद करती है। सौंफ के बीज को भून के, भूनने के बाद उसे पीस लें, पाउडर बना लें। इस पाउडर को आधा चम्मच का सेवन दो बार प्रतिदिन गर्म पानी के साथ करें। काफ़ी इससे आराम मिलता है। शरीर में बहुत फ़ायदे हैं सौंफ के। अब मैं जीरे के फ़ायदे बताती हूँ। प्रोटीन बहुत सारे टाइट्रिल फ़ायदे, vitamin A, vitamin D, nutrients and minerals इसमें सबसे अधिक अच्छी चीज़ है, अच्छी चीज़ है। और इसमें हेल्दी इंसीरियंस ओल्स होते हैं जो हमारी शरीर के बॉडी को एक्टिव और हेल्दी बनाता है। हमारा वज़न कम करने में भी मदद करता है। इसके अंदर calcium, iron, copper, manganese, zinc, calcium और पोटेशियम होता है। जीरे के काफ़ी फ़ायदे हैं। अजवाइन के फ़ायदे। अजवाइन हमारे शरीर डाइजे, हमारे शरीर डाइजेस्टिव सिस्टम को मजबूत बनाता है। ये एंटीबैक्टीरियल होता है, ये रिच कोर्स होता है, फाइबर, मिनरल, विटामिन और एक अच्छा एंटीबैक्टीरियल है। यह मैं थोड़ा सा शहद के फ़ायदे बताऊंगी। शहद कैलोरी को कम करने में मदद करता है। इसमें, इससे कहा जा जा सकता है कि अगर कोई वज़न घटाना चाहता है तो रोज़ एक गिलास पानी में शहद मिलाकर पीने से वज़न कम होता है। इसका परिणाम कुछ दिनों में दिखाई देने लगता है। आंवला के फ़ायदे। आंवला में विटामिन सी भरपूर मात्रा में पाया जाता है। इसमें कैल्शियम, आयरन, फास्फोरस, फाइबर और कार्बोहाइड्रेट भी पर्याप्त मात्रा में पाया जाता है। आंवला हमें कैंसर से बचाने में मदद करता है और आँख की रोशनी बढ़ाने में भी मदद करता है। आंवला के भी काफ़ी फ़ायदा हैं।
अजवाइन, सौंफ, जीरा तीनों को अपने हिसाब से आधा चम्मच, एक चम्मच के करीब तीनों चीज़ों को रात में भिगो दीजिए और फिर उसको सुबह जो है पानी में उबाल लीजिए। ये मैंने पानी रखा है एक गिलास के करीब और ये मैंने अजवाइन भिगोया था। अब मैं इसको इसी में डाल दूँगी। ये मैंने जीरा भिगोया था, इसको भी डाल दूँगी। ये सौंफ है। अब इसको मैं कम से कम पाँच मिनट तक तीनों चीज़ों को उबाल लूँगी। ये हमारी ड्रिंक काफ़ी हद तक उबल चुकी है। अब हम गैस को ऑन करेंगे। लगभग इसको हम पाँच सात मिनट तक पकाए हैं। आप चाहें तो इसको स्टोर अगर करना चाहें तो थोड़ा ज़्यादा पानी में उबालिए, थोड़ा सामग्री बढ़ा के उबाल लीजिए और इसको स्टोर करके फ्रिज में रख सकते हैं और रोज़ एक कप पी सकते हैं। इससे जो क्या होगा ना, आपको रोज़ रोज़ नहीं उबालना पड़ेगा। तो इसे दस दिन, पाँच दिन तक के लिए स्टोर करके रख सकते हैं। गैस को हम यहाँ ऑफ़ करते हैं। हेल्थ ड्रिंक हमारी रेडी हो चुकी है। मैंने इसको छान के कप में रख लिया है। ये अब जो है इसको खाली पेट आप पी सकते हैं। इसमें आंवला का पाउडर, मेथी का पाउडर आधा आधा चम्मच आप अपने हिसाब से मिला के पी सकते हैं। इससे काफ़ी फ़ायदा होगा। हालाँकि इसमें तीन चीज़ बहुत फ़ायदेमंद चीज़ है। अगर इसमें थोड़ा से और कुछ मिला के पिएँगे तो और ज़्यादा फ़ायदे मिलेंगे। दोस्तों, अगर ये मेरी वीडियो अच्छी लगे तो लाइक, सब्सक्राइब, शेयर ज़रूर कीजिए। बेल आइकन दबाना मत भूलिए। थैंक यू दोस्तों।